बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहिब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, हमारी विजय जी सेठी, चांद जी सेठी, श्री गंगानगर, सुषमा जी धूड़िया, अनीता जी प्रणामी फाजिलका और हमारे श्री कृष्ण लाल जी प्रणामी जयपुर, आशा जी तनेजा, श्री चिमन लाल जी तनेजा जयपुर, मिट्ठू सुखीजा और हमारे शेफाली जी प्रणामी जयपुर और हमारी पद्मा बहन मुंबई, अस्मिता जी कपोपरा सूरत, हमारी आशा जी मदान गुड़गांव से, किरण जी सेठी, सुनीता जी सेठी श्री गंगानगर से और हमारी जिगना जी भावसार, अंजू चुग जी, लाल जी के पड़साला सूरत से, शोभित सुनीता जी परिणामी जयपुर से, हंसा बहन हमारी सूरत से और हमारे रवि सेठी जी, वर्षा भंडारी जी, सीमा प्रणामी जी, ममता भगत जी, अंजू चुग जी। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम वंदना प्रारंभ करें। आप सभी उपस्थित हो रहे हैं, है ना? और पंद्रह मिनट की ही वाणी चर्चा होती है, तो आप समय पे उपस्थित हो जाया करें सभी सुंदर साथ, ठीक है? <clears throat> श्री वंदो सती गुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम, आशो भरण मंगल करन धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुनाम, श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूं प्रणाम, पल पल करूं प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज, मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। जारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराणे चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री जवाहरदास साहेब आपकी सदा ही जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आइए हम अपनी सुरता को श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम में लेके चलते हैं, श्री बंगला जी दरबार में, जहां श्री जी साहेब जी रात्रि नौ बजे वाणी चर्चा प्रारंभ करते थे और कभी रात का एक बज जाता, कभी दो बज जाते और कभी कभी तीन भी बज जाते थे। लाडले सुंदर साथ जी, आज हम पंद्रह मिनट भी चर्चा सुनने का समय नहीं निकाल पाते। विचार कीजिए वो कैसे अमीरल श्रेष्ठ मोमिन होंगे जो तीन तीन चार चार घंटे तक लगातार वाणी चर्चा सुनते, है ना। तो लाडले सुंदर साथ जी, आइए धनी जी के चरणों में एक भाव रखते हुए, ऐ रूह मेरी तूने इतना भी नहीं जाना, कितने वो कादर हैं ये भी ना पहचाना। ऐ रूह मेरी तूने इतना भी नहीं जाना। पल पल में हर बरसे पर कदर ना जानी है, माया में आकर के कर ली मन मानी है। मत भूल के एक दिन तो धनी के सन मुख जाना।
ऐ रूह मेरी तूने इतना भी नहीं जाना। ऐ रूह मेरी तूने इतना भी नहीं जाना। रुतबा जो तेरा इतना सब उनकी बदौलत है। रुतबा जो तेरा इतना सब उनकी बदौलत है। वरना इस दुनिया में तेरी क्या कीमत है। मत भूल के एक दिन तो हक के सन मुख जाना। ऐ रूह मेरी तूने इतना भी नहीं जाना। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आइए वाणी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए कल हम सुन रहे थे इलम हक और दुनी का कही जाए ना तफावत। ए सुकन सुन रू मोमिन आवसी अरश लज्जत, आवसी अरश लज्जत। बीच बक्का के रूहन सो हक के करी खिलवत। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर, आप महामती, अक्षरातीत, धाम दुल्हा श्री जी साहेब जी, श्री इंद्रावती जी के स्वरूप में फरमा रहे हैं। कल हम सुन रहे थे कि लाडले सुंदर साथ जी, इलम हक और दुनी का श्री राजी महाराज की ये तारतम वाणी में और शास्त्र पुराणों के ज्ञान में कितना फ़र्क है, क्योंकि लाडले सुंदर साथ जी जितने भी शास्त्र पुराण है ना, ये सारे निराकार तक लेके जाते हैं। और श्री राजी महाराज का ये तारतम और तारतम वाणी, चाहे हम तारतम वाणी का पाठ कर लें, चाहे हम तारतम वाणी की चर्चा सुन लें, चाहे हम इस निजनाम का जाप करें, है ना सुंदर साथ जी, तो ये तारतम के अंदर इतनी बड़ी शक्ति है कि ये तारतम और तारतम वाणी लाडले सुंदर साथ जी नूर जमाल अक्षरातीत के दिल से आया है।
ठीक है? और ये तारतम वाणी का जो भी आत्म पाठ करती है, वाणी चर्चा सुनती है तो ये तारतम वाणी सीधा खींच के श्री राजी महाराज के दिल तक लेके जाती है। है ना? कभी कभी सुंदर साथ कहते हैं कि तारतम पढ़ने से क्या होगा? तारतम वाणी की चर्चा सुनने से क्या होगा? तारतम वाणी की के परायण करने से क्या होगा? लाडले सुंदर साथ जी, इस तारतम की शक्तियों का कोई पारावार नहीं है। जो हक सुभान ने कृपा करके हम परम धाम की आत्माओं के लिए साक्षात श्यामा जी महारानी को इस संसार के अंदर भेज दिया, जो सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के स्वरूप में चल के आए और जो तारतम लेके आए। पहली बात, तारतम लाने वाली श्यामा जी महारानी और तारतम देने वाले अक्षरातीत धाम धनी ने इस ब्रह्मांड के अंदर प्रकट होके तारतम दिया और तारतम श्री राज्य महाराज के हृदय से प्रकट हुआ। विचार कीजिए सुंदर साथ जी, जो तारतम श्री राज्य महाराज के हृदय से प्रकट हुआ, है ना? और जो तारतम वाणी श्री राज्य महाराज के हृदय से प्रकट हुई, उस तारतम का और तारतम वाणी की शक्तियों का इस ब्रह्मांड के अंदर कोई पारावार नहीं है। श्री जी मेर सागर में कहते हैं, सात सागर वर्णन किए, सागर आठवां बिना हिसाब, ए मेहर को पार ना आवी जो कोई कोट करो खिताब। सात सागर वर्णन किए, कहते सात सागरों का तो वर्णन कर लिया, लेकिन सागर आठवां बिना हिसाब, जो धाम धनी मेहरों के सागर है ना, जो कृपा के सागर है ना, जिनके हृदय के अंदर अनंता अनंत मेहर के सागर उमड़ घुमड़ रहे हैं, ऐसे अक्षरातीत धाम के धनी मेहर सागर में कहते हैं, सात सागर वर्णन किए, सागर आठवां बिना हिसाब, ए मेहर को पार ना आवही। ये जो हमें संसार के अंदर धनी ने कृपा करके चाहे तारतम दिए, चाहे तारतम वाणी दी है, उस कृपा का कोई पारावार नहीं है। ए मेहर को पार ना आवी, जो कोई कोट करूँ खिताब। श्री इंद्रावती जी कहती, करोड़ों ग्रंथ में राज्य महाराज की कृपा के लिए लिख दूं ना, तो भी श्री राज्य महाराज की कृपा का कोई पारावार नहीं है। लाडले सुंदर साथ जी, ये आसान नहीं है तारतम वाणी की चर्चा जो हम सुन रहे हैं, है ना। हम कभी ना सोचें कि ये तो मैं मोबाइल खोलती हूँ और तारतम वाणी की चर्चा सुनने के लिए मिल जाती है। नहीं लाडले सुंदर साथ जी, जितनी भी आत्माएँ ये तारतम वाणी की चर्चा सुन रही है ना, पहले धामधनी ने उनको अपनी नज़रों में लिया है। फिर उस आत्मा की निस्बत है, उस आत्मा का अंकुर है, क्योंकि मेहर होए ना बिना अंकुर। अंकुर के बिना किसी आत्मा के ऊपर धनी इतनी बड़ी कृपा नहीं करते कि दो वर्ष से हम लगातार वाणी चर्चा को सुन सकें। एक दिन का नियम निभाना बड़ा मुश्किल होता है सुंदर साथ जी, है ना? और जो दो वर्ष से सुंदर साथ इस वाणी चर्चा को लगातार सुन रहे हैं तो कहते हैं, ये कृपा किसके ऊपर है? मेर होए ना बिना अंकुर अंकुर सोई हक निस्बत। और अंकुर भी कैसा, जिसकी अक्षरातीत धनी के साथ निस्बत हो। और माए बस्त जल्ला नूर, और जिसका अंकुर, जिसका पर आत्मा वाला तन श्री राजी महाराज के चरणों में बैठा हो, उस आत्मा के ऊपर धनी जी कृपा करते हैं। बिना सनमंदी न पाइए कोटन कोट करो आचार। सरमंद के बिना ये हमें सुख वाणी चर्चा का नहीं मिल रहा। करोड़ों आचरण, करोड़ों व्यवहार हम अच्छे बना लें, पर जब तक धनी की कृपा ना हो तो लाडले सुंदर साथ जी, ना कोई आत्मा तारतम का पाठ कर सकती है, ना वो तारतम वाणी के सामने बैठ सकती है, और ना ही तारतम वाणी की चर्चा अपनी मर्ज़ी से सुन सकती है। ये तो हम ब्रह्म आत्माओं के ऊपर धनी जी अपरंपार कृपा, अपने हृदय का इश्क, अपने हृदय का प्यार उड़ेले जा रही हैं, जो हम आत्माएँ ये सुख ले रही हैं। और ये तारतम वाणी चर्चा हमें कहाँ पहुंचाएगी? तो श्री जी ने कहा कि ए सुकन सुन रू मोमिन, आवसी अरश लज्जत। जो ब्रह्म सृष्टि ये वाणी चर्चा सुन रही होगी ना, उसको बड़ा स्वाद आएगा, बड़ी लज्जत आएगी, क्योंकि ये वाणी चर्चा सीधा परम धाम के अंदर लेके जाएगी। ये श्री जी कह रही हैं। जो प्राणी ब्रह्म ज्ञान सुनेगा, जो प्राणी ब्रह्म ज्ञान सुनेगा, वाणी का रसपान करेगा, वाणी का रसपान करेगा, फिर ना माया में आए, सीधा धाम को जाए, फिर ना माया में आए, सीधा धाम को जाए। श्री जी ने ये फुरमाई रे, देखो कृपा।
कृपा धनी की छाई रे, देखो कृपा। ये छोटी सी बात नहीं है सुंदर साथ जी। श्री जी साहिब जी आप अक्षराती धनी फरमा रहे हैं, बीच बक्का के रूहन सो हक्के करी खिलवत। परम धाम में हम सारी ब्रह्म सृष्टि के साथ जो श्री राजी महाराज का वार्तालाप हुआ ना, सो साथ रू अल्लाह के भेजे संदेश इत, उसी का संदेश श्री राजी महाराज ने सतगुरु द्वारा हमारे पास भेजा है। जो हम परम धाम में धामधनी से बातें करके आई ना, जितनी भी हमने खिलवत मूल मिलावे के अंदर बैठ के बातें करी ना, लाडले सुंदर साथ जी, वो सारी बातें दे के सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज को किसने भेज दिया? धामधनी जी ने भेज दिया। किसके लिए भेज दिया? हम सुंदर साथ को जगाने के लिए। वो सारे संदेश हम ब्रह्म आत्माओं के लिए धनी श्री देवचंद्र जी महाराज लेके आए, है ना? तो ए नियामत हक के दिल की सोई जाने दई जिन। देखिए आ गया ना प्रसंग। श्री राजी महाराज के दिल में जो तारतम ज्ञान रूपी ये संपत्ति है ना, ये दौलत है ना, ये खजाना है ना, है ना सुंदर साथ जी, इसकी शक्ति को अक्षरातीत धनी ही जानते हैं और कोई नहीं जानता। लाडले सुंदर साथ जी के इस वाणी के अंदर, इस तारतम के अंदर कितनी शक्ति है। फिर से सुनिए चरण को, ए नियामत हक के दिल की, ये साधारण थोड़ी है निजनाम महामंत्र और तारतम वाणी। सुंदर साथ कह देते हैं इसको पढ़ने से क्या होगा? इसको पढ़ने से सीधा हक सुभान के दिल के अंदर पहुंच जाएगी रूह। आत्मा को सीधा धनी अपने हृदय में खींच लेंगे, दिल के अंदर बुला लेंगे। इससे बढ़कर क्या चाहिए सुंदर साथ जी, है ये तारतम वाणी जिसकी महिमा स्वयं श्री इंद्रावती जी के अंदर बैठ के हक सुभान अक्षरातीत खुद गा रही हैं कि ये तारतम वाणी क्या चीज है, ये कौन सी नियामत है, ये कौन सा खजाना है। ये कोई साधारण खजाना थोड़ा ही है, ये कोई ये संसार का निराकार का ज्ञान थोड़ा ही है। लाडले सुंदर साथ जी, निराकार के पार थी तिन पार के भी पार, अंगुत कंठा उपजी मेरे करना ए विचार। श्री इंद्रावती जी कहती है निराकार से परे, अक्षर से परे, अक्षरातीत धाम, और वहां भी नूर जमाल अक्षरातीत धनी, उनके दिल के अंदर ये नियामत, ये खजाना है। और कहते ये नियामत हक के दिल की, ये नियामत साधारण नहीं है, ये खजाना साधारण नहीं है, ये राज्य के दिल का खजाना है। चाहे तारतम हो चाहे तारतम वाणी, सोई जाने दई जिन।
हम इस तारतम वाणी का मूल्य नहीं समझ सकते, हम इस तारतम वाणी की शक्ति को नहीं समझ सकते, हम इसकी पावर को नहीं समझ सकते। श्री इंद्रावती जी कहते जिन्होंने तारतम दिया है और तारतम वाणी दी है ना, वो जानते हैं कि इस तारतम के अंदर कितनी शक्ति है। या दिल जाने मेरी रूह का, सो कहूँ आगे मोमिन। और कहते हैं इसकी शक्ति या मेरी आत्मा जानती है। जिन्होंने ये धन प्रदान किया, या तो राज्य महाराज जानते हैं, श्री इंद्रावती जी कहती हैं, या मेरी आत्मा जानती है कि जिसे मैं ब्रह्म सृष्टि के सामने प्रकट कर रही हूं, ये ब्रह्मात्माओं के सामने मैं रख रही हूं, ऐसा अनमोल खजाना है लाडले सुंदर साथ जी। ये साधारण नहीं है। कभी कभी कोई सुंदर साथ कमेंट कर देते हैं, तारतम वाणी को पढ़ने से क्या होगा, है ना, और कह देते हैं जब तक प्रेम नहीं हृदय में तब तक तारतम वाणी को पढ़ने से क्या होगा। अरे प्रेम अक्षरातीत की तारतम वाणी के अंदर से प्रकट होगा। प्रेम क्या मां के गर्भ में से लेके आएंगे क्या? प्रेम कहां से प्रकट होगा? प्रेम प्रकट होगा ये तारतम वाणी पढ़ने से, प्रेम प्रकट होगा तारतम का पाठ करने से, प्रेम प्रकट होगा हृदय के अंदर इस इश्क लाड प्यार में, वाणी के अंदर, इस वाणी चर्चा के अंदर डूबने से प्रेम प्रकट होगा हमारे हृदय के अंदर। प्रेम कोई संसार की वस्तु नहीं है। शिव जी ने कहा है प्रेम न वाड़ी उपजी, प्रेम कोई प्रेम की कोई खेती नहीं होती, प्रेम ना हट बिकाए, ना ही ये प्रेम कोई दुकानों में बिकता है। और बिना प्रेम के मानुष बांधे यमपुरी जाए, और जिसके पास प्रेम नहीं होगा वो सीधा नरक में जाएगा। अगर हम कहें कि तारतम वाणी पढ़ने से क्या होगा, तारतम का पाठ करने से क्या होगा, फिर किससे अक्षरातीत धनी को पाना चाहते हो? अगर ये तारतम और तारतम वाणी नहीं कुछ कर सकती तो फिर इस ब्रह्मांड के अंदर कौन सी ऐसी शक्ति है जो तुम्हें यहीं बैठे बैठे अखंड श्री परम धाम का दर्शन कराएगी, जो यहीं बैठे बैठे श्री राज्य महाराज का दीदार कराएगी। वो दो ही वस्तु ये आई है संसार के अंदर, ये तारतम और तारतम वाणी। ये तारतम और तारतम वाणी का बल, इसकी शक्ति श्री जी साहिब जी कहते हैं तारतम का बल कोई ना जाने, एक जाने मूल स्वरूप। श्री इंद्रावती जी ने तो यहां तक कह दिया, इस तारतम का बल कोई नहीं जानता, जो सिंहासन के ऊपर नूर जमाल अक्षरातीत धनी जी विराजमान है, वो जानते हैं कि ये तारतम के अंदर क्या शक्ति है। मूल स्वरूप के चित्त की बातें तारतम में कई रूप, मूल स्वरूप के हृदय के अंदर, चित्त के अंदर जितनी भी बातें हैं वो सारी की सारी अनेक रूपों में ये अठारह हजार सात सौ अट्ठावन वाणी के रूप में अवतरित हुई हैं लाडले सुंदर साथ जी। हमारी जागनी सिर्फ तारतम से तारतम वाणी पढ़ने से, निज नाम का पाठ करने से, परम धाम के 25 पक्षों का शहूर करने से, चिंतन करने से ही हमारी जागनी होगी सुंदर साथ जी, है ना? और जब हम कहते हैं कि जब दिल ही साफ नहीं है तो तारतम वाणी पढ़ने का क्या फायदा, तो तारतम वाणी पढ़ेंगे तो दिल साफ होगा। दिल किससे साफ होगा? इसी तारतम वाणी से। पाक ना होइए इन पानिये, इत चाहिए अरश का जल, नहाइए नूर के जम्माल सो तब होइए निर्मल। पाक ना होइए इन पानिये, इस पानी से थोड़ी हम पवित्र हो जाएँगे। इत चाहिए अरश का जल, यहाँ पे अखंड श्री परम धाम का जल है ये तारतम वाणी। जैसे गंगा ने सोचा कि मैं विश्व ब्रह्मांड को पवित्र करूँ, सबके पाप खत्म कर दूँ, तो वो गंगा देवी पानी के रूप में प्रवाहित हो गई। अब जो भी गंगा में डुबकी लगाता है तो संसार के लोग कहते हैं कि सारे पाप धुल जाते हैं। ऐसे ही नूर जमाल अक्षरातीत धनी ने अपने स्वरूप को इस ब्रह्मवाणी के रूप में परिवर्तन कर दिया। इस ब्रह्मवाणी के अंदर जो भी गोता लगाएगा, इस वाणी के अंदर जो भी इश्क से डूबेगा, वो आत्मा अखंड श्री परम धाम को पालेगी। वो आत्मा श्री राजी महाराज के हृदय को पालेगी। और श्री राजी महाराज का जो निस्वार्थ भावना का इश्क लाड प्यार है ना, वो सारा इस तारतम वाणी से मिलेगा सुंदर साथ जी, है ना? बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। तो लाडले सुंदर साथ जी, कल का बड़ा सुंदर जवाब, पूरा सारांश लिखा हमारी विशु जी ब्रजनंदन जी कटारिया दिल्ली से। इतना सुंदर सारांश, उनकी हैंडराइटिंग भी हमारी विशु जी की इतनी सुंदर है। सुंदर हैंडराइटिंग के अंदर उन्होंने पूरी वाणी चर्चा का सारांश रखा। और हमारी विशु जी परम धाम के 25 पक्ष भी जूम पे करवा रही हैं। जो भी सुंदर साथ जूम पे परम धाम सीखना चाहे तो वो सिखा रही हैं। उनके ऊपर सतगुरु महाराज श्री जवाहरदास जी की, धामधनी जी की अपरंपार कृपा है। तो लाडले सुंदर साथ जी, आज की हमारी धाम सखी हैं विशु जी, ब्रजनंदन जी कटारिया दिल्ली से, और हमारे श्री नरेंद्र जी और संतोष जी गुड़गांव ने भी बड़ा सुंदर सारांश रखा वाणी चर्चा का। तो लाडले सुंदर साथ जी, आप सभी बधाई के पात्र हैं। धामधनी की अपरंपार कृपा हम समस्त सुंदर साथ के ऊपर निरंतर बरस रही है और सदा सर्वदा बरसती रहे। ठीक है, आइए हम चौपाई दोहराते हैं, समय हो चुका है। ए नियामत हक के दिल की, सोई जाने दई जिन, या दिल जाने मेरी रूह का, सो आगे कहूँ मोमिन, सो आगे, सो कहूँ आगे मोमिन, सो कहूँ आगे मोमिन। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। पंद्रह मिनट की चर्चा शुरू कर दी है सुंदर साथ जी। समय पे उपस्थित हो जाया करें ताकि पंद्रह मिनट का सुख रसपान तो हम कर सकें। ठीक है? आप सभी सुंदर साथ कोशिश किया करो वाणी चर्चा का सारांश लिखने की। ठीक है? तो धामधनी बड़े प्रसन्न होते हैं। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज जी की जय। समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। प्रणाम जी, कल फिर मिलते हैं राइट साढ़े नौ बजे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।